Good morning everyone. I am going to tell you about chapter 3. Today, the third chapter is fruits and vegetables, ful और सबजिया, fruit wearing trees, ful देने वाले पेर, some trees bear fruits, कुछ पेर फुल वाले फल देते हैं, fruits are very tasty and good to eat, कुछ पौदे क्या है, very tasty and good to eat, fruit हमें फल देते हैं, जो की बहुत tasty होते हैं, और खाने में बहुत स्वाधिस्ट होते हैं, trees give us many fruits like, और खाने के लिए अच्छे पेर, हमें कई फल देते हैं, जैसे like apple, यानि say mango, आम, पपाया, पपीता, बनाना, केला, कोकोनट, नारियल, और उसे बहुत से हैं, we eat most fruit raw, uncooked, इसमें क्या होता है हम, हम जाता है, फल रॉख खाते हैं, और उसे पकाया जाता है, यह क्या हुआ, fruits जिनके पेर बड़े होते हैं, उसको हम क्या कहते हैं, mango tree, यानि आम का पौधर, and apple tree, shape का पेर, orange tree, संतरे का पेर, इसी तरह vegetable plants, यानि सबजियों के पौधे, plants give us vegetables, पौधे हमें सबजी देते हैं, we eat vegetable cooked or raw in the form of salad, हम सलाद और फलो, फलो को सबजी के रूप में पकी हुई सबजी खाते हैं, या सबजी, खाना, fruits and vegetable are good for health, खाना स्वास्त के लिए अच्छा होता है, यह है हमारा tomato, यानि टामाटर, cauliflower, cauliflower means होता है, फूल गोभी, beans, यानि फलिया, potato, आलू, lady fingers, भिंडी, यह सब चीजे हैं हमारी, और आज हमारा third chapter यहीं पर finish होता है, chapter third EBS में finish होता है, आप इसको एक बार revise करेंगे, and then second chapter का जो मैंने picture क्लिक की हैं, जो उसमें full name लिखने को दिये हैं, आप वो करेंगे, तो आज के लिए इतना ही, thank you everyone.